जमेनी जंग में रोकेट अर्टिलरी का रोल बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेन माना जाता है क्यूंकि जमेनी जंग में यार स्टाइक और मिसल स्टाइक के बाद रोकेट अर्टिलरी को सेकेंड स्टाइक वेपन कैपबिलिटी माना जाता है इसका कारण जमीनी जंग के दोरान कई समय पे एनिमी की एरिया में काफी सक्ती साली यार डिपेंस तैनाद रहता है इसलिए एनिमी के उपर सटीक से यार स्ट्राइक और मिसल स्ट्राइक किया नहीं जा सकता है उस टाइम पे रोकेट अर्टिलारी काफी ज़्यादा कारगार वेपन साबीत होता है एनिमी के उपर एर स्ट्राइक करने के लिए और एनिमी को निउट्रलाइस करने के लिए इसके इलाबा Rocket Artillery के दवारा Enemy के Air Defense Systems, Runway, Air Base, Military Base, Military Check Post और Enemy का हर जमीनी टार्गेट को Neutralize किया जा सकता है ये है एक Rocket Artillery का रोल तो आज हम आपको बताएंगे दुनिया का ऐसी Top 10 Long Range और सबसे सक्ति साली Rocket Artillery के बारे में चलिए देख लेते हैं ये 10 Long Range Rocket Artillery के बारे में नमबर 10 पर हे जिलखल 2 रोकेट और इस रोकेट इरहन का सबसे सकतिसाली और सबसे सकसेटपूल रोकेट सीरी जिलखल 1 का नेक्स्ट वारियान्ट है जिलखल 2 रोकेट इस रोकेट को बनाया जारा है 1997 से और इस रोकेट का मास वेट है 3595 kg जिल्जल 2 रोकेट 600 kg वारहेट पेलोट कैरी करने की क्यापाबिलिटीज है इसके इलाबा इस रोकेट का रेंज है 210 किलोमीटर और जिल्जल 2 रोकेट का डायमीटर है 610 mm जिल्जल 2 रोकेट रासियन 9K-52 लूना एम मिसाइल का एक अपग्रेटेट भारियंट है इसके अधर पर इस रोकेट को बनाया गया है और ये रोकेट का यूजर हेजबुला भूती रेवेल और सिर्यान आर्मी है जिल्जल रोकेट आस तक लेबनान वार सिर्यान वार और इम रोकेट मिलिटरी में सामिल हुआ 2016 से इस रोकेट का मास ओएट है 2800 kg और ये रोकेट 480 kg तक वारेट पेलोड करी करने की कैपबलिटीज है और इस रोकेट का रेंज 210 किलोमीटर पॉलोनेस रोकेट का डायमीटर 300 mm और पॉलोनेस रोकेट को काफी ज्यादा गाइडेट सिस सिस्टेम और इंटर्नल नेविगेशल सिस्टेम से इसको गाइड किया गया है और ये रोकेट काफी ज्यादा सक्सेस्पुली इस्तमल किया गया था 2020 का सबसे बड़ा नोगण्नो करावाक वार में नंबर आद मेर केण09 रोकेट और ये रोकेट नोट कोडिया का सबसे पहला और सबसे सकतिसाली लong रेंज रोकेट आटिलरी से और इस रोकेट को बनाया जा रहा है साल 2014 से इस rocket का मास वेट 1500 से लेका 1800 kg और ये rocket 190 kg तक वारहेट पेलोट करी करने की capabilities है इसके इलाबा इस rocket का diameter 300 mm और के एन 09 rocket का range 210 km और ये rocket in service किया गया था 2016 से और इसके इलाबा के एन 09 rocket का एक और एक updated variant है जिसको GPS सिस्टेम और navigation सिस्टेम से last किया गया है इसके बाद नमबा साथ में A300 MBRL ये rocket चाइना के दोवारा बनाए जाने वाला एक long range rocket artillery से कहा जाता है इस rocket का range 250 km है और ये rocket 300 kg तक वारहेट पेलोट करी करने की capabilities है और इस rocket का mass weight 1200 से लेका 1500 kg तक है और इस rocket को guidance सिस्टेम से last किया गया है जैसे कि global navigation systems और internal navigation system से इस rocket का भी caliber 300 mm है और ये rocket कब service में आया और कब से इस rocket को produce किया जा रहा है इसके बारे में चाइना कुछ publicly details share नहीं किया है और ये एक चाइना का mysterious long range rocket artillery से जो काफी ज्यादा घातक और काफी ज्यादा सकती साली है गाइस आप तक जो rocket artillery के बारे में आप देख रहे थे या सुन रहे थे यह सब perfectly एक rocket artillery था मागर इसके बाद आप कुछ कुछ आइसा देश के बारे में देखोगे जो tactical ballistic missiles और cruise missiles को एक rocket artillery के तरह ही इस्तमाल करता है और ये काफी ज्यादा effective और काफी ज्यादा successful रहा है पिछले काई सारा war में नमद छे में एस्ट्रास 2 ABTM rocket artillery इसमें ABTM जो rocket है ये एक cruise missile से और ये ब्राजिल का दोवारा बनाए जाने पाला एक long range rocket artillery से और इसको तैयार किया गया है साल 1999 से इस rocket artillery का particular काई सारा variant है मागर इस rocket artillery का diameter 450 mm और इस rocket artillery का range 300 km इस rocket artillery का mass weight 1100 kg और 200 लेकर 500 kg तक वारेट पेलोड करी करने के capabilities है इस rocket artillery में आज के date में इस rocket artillery का per unit cost एक से लेका 2 million US dollar और इस rocket artillery में GPS systems, navigation system, internal navigation systems के द्वारा इस rocket artillery को last किया गया है और ये एक cruise missile से और इसलिए इसका speed भी एक subsonic speed है 0.85 max और ये rocket artillery का accuracy कहा जाता है 30 meter और ये rocket artillery इस बक्त ब्राजिलियन आर्मी, ब्राजिलियन नेवी और military corps के दोवारा इस्तमल किया जा रहा है नमबर पांच में M142 MBRL HIMARS ये अमरीका दुआरा बनाये जाने बाला अब तक सबसे successful rocket artillery में से एक artillery है इस rocket को produce किया जा रहा है 2000 साल से और इसका caliber 227 mm है और इस rocket का range 300 km तक है एक बत कहा दूँ ये एक ballistic missiles को इस्तमल किया जाता है rocket artillery के तोर पर और इसके साथ इसका बड़तमन समय पे unit cost है तिन से लेका 4 million US dollar और ये अब तक 3700 unit से भी ज़्यादा unit बनाया जा चुका है ये पिछले Afghan war, Syria war और Iraq war में काफी ज़्यादा successfully इस्तमल किया गया था इस rocket artillery को इस rocket artillery का original name MGM-140 Atakams tactical ballistic missiles और इसका mass weight 1670 kg और ये 300 से 400 kg तक warhead pilot कैरी काने की capabilities है और इसका altitude range 50 km तक है और इसके साथ इसका speed 3 Mac तक है और इस rocket artillery को GPS system, internal navigation system और satellite system से भी last किया गया है और इस rocket artillery का सबसे बड़ा user तूर्की, Greece और United Kingdom और South Korea है अमरिका के इलाबा नामा 4 पे Line-X rocket और इस rocket को बनाया है इस्राइल ने और particular Line-X को कब से produce किया जा रहा है इसके बार में publicly ज्यादा details इस्राइल शेयर नहीं किया है मगर ये एक rocket launcher है और Line-X rocket launcher से 122 से लेका 300 mm caliber का rocket fire किया जा सकता है जिसका range 200 km से लेका 300 km तक है और इस rocket launcher से ballistic और cruise दूनो missiles को fire किया जा सकता है जो tactical ballistic missile में Pediatr Hawk और cruise missile में Delia cruise missile इस्तमल किया जाता है Pediatr Hawk को बनाया जा रहा है 2016 से और इसका mass weight 800 kg तक है और Pediatr Hawk का range 300 km और Pediatr Hawk को GPS, GLONASS systems और internal navigation system से last किया गया है और Pediatr Hawk maximum 140 kg तक warhead payload करी करने की capabilities है accuracy अगर कहा जाए तो ये 10 meter है दूसरी तरफ Delia cruise missiles के बारे में अगर कहा जाए तो इसका mass weight 190 kg से लेका 300 kg तक इसका mass weight है और ये 30 से लेका 90 kg तक warhead payload करी करने की capabilities है और ये एक cruise missile होने से इसका speed भी subsonic speed है 0.85 mag इस cruise missiles का accuracy अगर कहा जाए तो ये एक meter है इसका range अगर कहा जाता है तो ये 500 km है इस list में तिसरे स्थान पर है KN-25 और ये नॉर्ट कोडिया के दोवारा बनाए जाने बाला एक long range rocket artillery से बेसिकली ये एक tactical ballistic missile से मगर नॉर्ट कोडिया इस missiles को एक long range rocket artillery के तोर पर इस्तमाल करेगा और इस्तमाल करने के लिए इस rocket artillery को काफी ज़्यादा development कर रहा है और इस rocket artillery को 2019 से produce किया जा रहा है और इस rocket artillery का diameter 600 mm और इस rocket artillery का range 380 km और KN-25 rocket artillery का mass weight 3000 kg और KN-25 rocket artillery इस लिस्ट में दूसरा सबसे ज्यादा पेलोड करी करने बाला rocket artillery से 200 से लेका 700 kg तक पेलोड करी करने के capabilities है नॉर्ट कोडिया इस rocket को सबसे पहले टेस्ट किया था 2019 25 आगस्ट में 2020 में 29 मार्च में सबसे पहले टेस्ट किया था नॉर्ट कोडिया इन दो सालों में 13 टेस्ट कर चुका है जैसे कि 2019 में 9 टेस्ट 2020 में 4 टेस्ट नॉर्ट 2 में जिलजल 3 और यह इरान का जिलजल सीरिस का तिसरा मिसाइल से और इसके इलाभा इस लिस्ट में इरान एक एक लौता ऐसा देसे जो इस लिस्ट में particular long range rocket artillery इस्तमाल करता है अपने आर्मी के लिए किसी भी tactical ballistic missiles और cruise missiles इस्तमाल नहीं करता है long range artillery के लिए इस rocket को produce किया जा रहा है 2007 से जिलजल 3 का diameter 610 mm और जिलजल 3 का mass weight 3800 kg और इसके साथ जिलजल 3 इस लिस्ट में सबसे ज्यादा पेलोट केरी करने की capability rocket artillery में से सबसे पहला और सबसे सक्तिसाली rocket artillery है 500 से लेका 900 kg तक warhead केरी करने की capability से इसके इलाभा internal guiding system, GPS system, navigation system से इस rocket artillery को last किया इसके इलाबा इरान ने इसका और एक नया variant बनाया है जो जिलजल 3B नाम का है जो एक medium range rocket artillery है जिसका range 500 km तक होफुली इरान इस rocket artillery में काफी ज्यादा development और फोकस किया है इसका accuracy और इसका warhead पेलोट केरी करने में सबसे सक्तिसाली और नमबर एक में SY 400 rocket यह rocket artillery बनाया है चाइना ने और यह चाइना के साथ दुनिया में सबसे ज्यादा सक्तिसाली और सबसे ज्यादा लॉंग रेंज रोकेट आटिलरी है यह रोकेट आटिलरी चाइना कब से पर्डूस कर रहा है इसके बारे में तो कोई पता नहीं और इसके साथ चाइना इ 3200 kg तक हो सकता है और जिसका वारे पेलोड केरिक्रापसेटी 500 kg तक है और इसका डायमीटर के बारे में कुछ पता नहीं मागर इसका रेंज 400 km तक है इस रोकेट आटिलरी आप तक दुनिया में सबसे ज्यादा तेज रप्तर वाला रोकेट आटिलरी है 4.5 से लेकर 5 मैक यह एक हाइपासोनिक रोकेट आटिलरी है और यह आटिलरी सबसे पहले कातर यार्सो जो जुहाई यार्सो में इंटेड्यूस किया गया था इस रोकेट आटिलरी का बढ़तमन यूजर है कातर आर्मी और मायनमर आर्मी होपफुली अलजेरियन आर्मी तो गाइस ये था ये टॉप 10 लोंग रेंज रोकेट आटिलरी और इसके बारे में आप क्या सहसते हो जरूर कमेंट करके बताना और ये टॉप 10 लोंग रेंज रोकेट आटिलरी कितना एफेक्टिव है इसके बारे में जरूर आप बताना इतना देखने के लिए बहुत ही ज् ध्युक्त वर वाचिंग।